आशा करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। मैं हूं अंकित और आप जुड़ चुके हैं Topperslane के साथ। देखिए, अभी जो बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं जय शाह, उनके द्वारा एक कमेंट किया गया। उसके बाद pakistan की सरकार में, pakistan के क्रिकेट प्रेमियों में, pakistan के क्रिकेट बोर्ड में खलबली सी मच गई। वो खलबली क्यों मच गई? क्योंकि जो जय शाह हैं बीसीसीआई के इस समय अध्यक्ष हैं, कौन है जय शाह? तो अमित शाह का लड़का है। तो जो अमित शाह के पुत्र हैं जय शाह, उनके द्वारा स्पष्ट तौर पे कहा गया कि देखो, जो 2023 में जो 2023 में आईसीसी का जो एशिया कप का आयोजन किया जाना है, उस एशिया कप के आयोजन के लिए जो भारतीय टीम है वह किसी भी तौर पर pakistan नहीं जाने वाली, pakistan नहीं जाने वाली। अगर आप चाहते हो कि भारत pakistan के साथ कोई भी मैच खेले तो इसके लिए इसका आयोजन pakistan के अलावा किसी अन्य देश में कराया जाए। ये बात जय शाह ने बोल दी। उसके बाद pakistan की स्थिति खराब हो गई। देखिए क्या है, BCCI versus PCB. BCCI के मतलब भारतीय cricket council, board of cricket council in India, इसका है pakistan क्रिकेट बोर्ड। तो board cricket council in India और पीसीबी के बीच जो बहस छिड़ी है वो इस बात को लेके छिड़ी है कि जब जय शाह ने कह दिया कि साहब हम तुम्हारे यहाँ मैच खेलने नहीं आएंगे, तुम लोग कौन हो, आतंकवादियों को पालते हो, इसलिए हमको तुम्हारे यहाँ मैच नहीं खेलना। अब pakistan में इस बात के लिए क्रिकेट प्रेमियों ने विरोध किया इस बात का। जो पीसीबी है वो तो एक आस लगाए बैठा था, इस उम्मीद में था कि एशिया कप आने वाला है, हमारा कुछ भला होगा। भला क्यों होगा? भला ये इसलिए सोच रहे थे कि देखो अभी है क्या, pakistan के संदर्भ में आप देखोगे तो pakistan ने अभी ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड दो टीमों को काफ़ी लंबे, एक तो आप देखोगे 2011 के बाद से, 2011 के बाद से कोई भी टीम pakistan जाके मैच खेलना पसंद नहीं करती है। क्यों? क्योंकि वही बात है, आतंकवादियों को पाल रहे हो तुम, कौन आए तुम्हारे यहाँ। अभी काफ़ी लंबे समय बाद ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड को pakistan में बुलाया गया है, लेकिन वो भी आए इस शर्त पे कि देखो हम आ तो जाएंगे, बट शर्त ये होगी कि आपको हमें ऐसी सिक्योरिटी देनी पड़ेगी, मतलब जो एक्स प्लस प्लस की सुरक्षा होती है जो हमारे यहाँ राष्ट्रपति को दी जाती है, तो ऐसी सिक्योरिटी का अगर आप हमारे लिए प्रबंध कर पाएँ तब तो हम तुम्हारे यहाँ आएंगे। pakistan ने मंजूर कर लिया, ऑस्ट्रेलिया भी आया, इंग्लैंड भी आया, दोनों टीमें आई। अब देखो क्रिकेट का आयोजन pakistan या कोई भी टीम जो अपने यहाँ होस्ट करती है मैच को, तो लाभ सबसे ज़्यादा उसी को होता है। तो जो पीसीबी के द्वारा जो होस्ट किया गया था, इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के द्वारा, ऑस्ट्रेलिया के बीच जो मैच होना था, तो इन मैचों में लाभ किसका होना था? पीसीबी का होना था। लेकिन चूंकि जब इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया की टीम को नंबर एक की सिक्योरिटी प्रोवाइड करानी पड़ी, तो इनको इस इन मैचों के माध्यम से जो भी लाभ होना था वो नहीं हुआ।
कंपनी घाटे में चली गई कुल मिला के। जब घाटे में चली गई तो उन्होंने सोचा अभी एशिया कप होने वाला है, अब एशिया कप का अगर आयोजन होगा तो एशिया कप pakistan में होना है 2023 का। 2023 का एशिया कप था pakistan में होगा। अब pakistan में होगा तो ये भरोसे पे बैठे थे कि देखो जो बीसीसीआई है उसके साथ हमारे मैच होंगे, मीन्स इंडिया के साथ हमारे मैच होने वाले हैं, और अगर इंडिया के साथ हमारा मैच होता है तो जितना भी ये घाटा है हमारा पूरा हो जाएगा। कैसे? तो जो बीसीसीआई है ये बड़ी चीज़ है, छोटी मोटी चीज़ नहीं है। छोटी मोटी चीज़ से आज सही हो गया कि बीसीसीआई, आप देखोगे कि जो पूरा पूरे वर्ल्ड का क्रिकेट काउंसिल है उसका लगभग 80% रेवेन्यू जो है ये कौन देता है? बीसीसी देता है। जितना भी पूरे राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे क्रिकेट का रेवेन्यू आता है उसका 80% जो है, उसका <laughs> 80% जो है वो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड देता है। तो ऐसे में pakistan ये उम्मीद कर रहा था कि इनसे हमको राजस्व मिल जाएगा। कैसे राजस्व देता है? तो आप एक बात समझ लो कि जैसे होता क्या है कि हमारे यहाँ या किसी अन्य देश में आप देख लो, यूके का कोई देश देख लो, आप अमेरिका को देख लो, ठीक है, क्रिकेट हालांकि नहीं होता वहाँ पे। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया को देख लो, मतलब विदेश में ऐसे ऐसे देशों को देख लो जहाँ पर कहीं भी देश में देखोगे तो उन देशों में है क्या कि वो क्रिकेट के अलावा, उनकी जो आबादी है वो क्रिकेट के अलावा भी अन्य खेलों में रुचियां रखते हैं। लेकिन हमारे यहाँ एक तो इतनी बड़ी आबादी है, एक तो इतनी बड़ी आबादी, उसके बावजूद भी वो आबादी जो है वो वो आबादी जो है वो मैक्सिमम जो है क्रिकेट को ही देखना पसंद करती है। ऐसे में एक तो इतनी बड़ी आबादी और वह सभी आबादी क्रिकेट को ही देखना पसंद करती है, तो फिर जाहिर सी बात है कि क्रिकेट का राजस्व बढ़ना है। एक तो आबादी सबसे ज़्यादा, दूसरा हम खेल ही एक देखते हैं लगन के साथ पूरा। देखो क्रिकेट के नाम पे सब कुछ एक हो जाते हैं, चाहे Lucknow हो, इलाहाबाद हो, सब एक हो जाते हैं। तो मतलब इंडिया में क्रिकेट सबसे ज़्यादा देखा जाता है, इसीलिए इंडिया में क्रिकेट से सब इंडिया में राजस्व जो है वो क्रिकेट ही सबसे ज़्यादा देता है। अब कोई भी देश है वो क्रिकेट में लाभ कैसे लेता है? देखो अगर आप देखोगे इंग्लैंड एक एक टीम है। अब कहो कि इंग्लैंड को लाभ कैसे होता है, इंडिया के साथ खेले या किसी और के साथ खेले। अगर किसी और के साथ खेलता है तो उतना लाभ नहीं होगा, इंडिया के साथ खेलेगा तो लाभ ज़्यादा होगा। पहली बात ये होती है कि जो भी टीम अपने यहाँ होस्ट करती है, जिसको भी मेज़बानी करनी है, तो लाभ उसको होता है। जैसे इंडिया ने मैच को होस्ट किया, इंग्लैंड को बुला लिया अपने यहाँ, तो इंग्लैंड अगर हमारे यहाँ आया है तो लाभ किसको होगा? हमको होगा। क्यों?
क्यों लाभ होगा? वो लाभ ऐसे होगा, अब अब है क्या कि इंडिया में मैच का आयोजन किया जाना है, तो इसके माध्यम से आप देखोगे बहुत से ब्रॉडकास्टिंग चैनल जो होते हैं जिनके माध्यम से मैच रिकॉर्ड किया जाता है, हमको दिखाया जाता है, तो वो जो कंपनियां होती हैं, चाहे हॉट स्टार ले लो, चाहे आप सोनी ले लो, चाहे स्टार स्पोर्ट ले लो, ये जो कंपनियां होती हैं ये क्या करती हैं कि उस क्रिकेट बोर्ड के पास जाएंगे, उनसे कहेंगे साहब ऐसा है कि हमको मैच का लाइव प्रकाशित लाइव प्रकाशित करना है, इसको ब्रॉडकास्ट करना है, आप बदले में हमसे इतने करोड़ रुपए ले लो, इतने करोड़ रुपए ले लो, इसकी रिगार्डिंग हमको दे दो। तो है क्या कि मान लो उन्होंने दस करोड़ रुपए में इस बात के लिए, दस करोड़ रुपए में इस बात के लिए समझौता कर लिया। अब दस करोड़ में समझौता कर लिया, अब है क्या कि प्रोजेक्ट ले लिया, अब उसका आयोजन करेंगे लाइव। तो ये लाइव आयोजन में आप देखेंगे कि जो स्पॉन्सरशिप होता है, जो ऐड दिखाए जाते हैं हम लोगों को, वो ऐड दिखा दिखा के स्पॉन्सरशिप के माध्यम से दस से ये लोग पंद्रह करोड़ यहाँ कमा लेंगे, पंद्रह करोड़ कमा लेंगे। तो ये जो पाँच करोड़ इनकी बचत हो गई, तो इसी टाइप से इसमें बचत होती है। लेकिन अब ये इंडिया में संभव है, आप कहो कि चले जाओ बांग्लादेश में इतना हो जाएगा, नहीं हो पाएगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पे इतना क्रिकेट प्रेमी नहीं है, है भी तो उतनी आबादी नहीं है। पहली बात तो आबादी ज़्यादा, दूसरा एक ही खेल पसंद, क्या क्रिकेट, दूसरा कुछ पसंद ही नहीं है। तो सीधी सी बात है, राजस्व हम सीधा ज़्यादा देते हैं। तो pakistan यही सोच के बैठा था कि देखो साहब वो आएंगे, अगर हमारे यहाँ मैच होगा तो उनकी कंपनियां आएंगी, जैसे हॉट स्टार आएगा, स्टार स्पोर्ट आएगा, हमसे कहेगा क्या कि हमको अपने यहाँ ब्रॉडकास्ट करना है, इसकी रिकॉर्डिंग चाहिए, तो हम उससे कहेंगे कि हमको लाओ दस करोड़, उससे दस करोड़ ले लेंगे। वो जाएंगे इंडिया में अपना ब्रॉडकास्ट करेंगे ऐड के थ्रू, स्पॉन्सरशिप के थ्रू, अपना जो भी पैसा कमाएंगे कमाएंगे, जाके हमको कुल मिला के दस करोड़ दे जाएंगे। ये तो इस खुशकी में बैठे हुए थे, लेकिन जय शाह ने अभी मना कर दिया, तो इनको झटका लग गया। इन्होंने सोचा था कि हमारा जो पीछे का लाश है, हमारे अंदर जो गरीबी आ गई है, भुखमरी में जी रहे हैं हम लोग, तो इससे हम लोगों की स्थिति थोड़ी ठीक हो जाएगी। लेकिन अब उल्टा झटका लग गया, उल्टा झटका लग गया तो अब है क्या कि ये कह रहे हैं कि देखिए उसको कहा है, एशियन क्रिकेट काउंसिल को कहा है कि देखो ये ये जो जय शाह के द्वारा स्टेटमेंट दिया गया है ये गलत है, और अगर ऐसा नहीं करना था तो पहले बताना चाहिए था। पहले बताने से ऐसा यह है कि अभी एशिया कप का जो निर्धारण है, ऐसा तो है नहीं 2022 में होना हुआ है, ये 2018 में ही तय हो गया था कि 2023 के एशिया कप का आयोजन कहाँ किया जाना है। 2018 में बात फिक्स हो गई थी कि pakistan में किया जाना है। तब तो आपने मना नहीं किया, तब तो कहा आएंगे, जब टाइम आ गया तब कह रहे हो नहीं आएंगे। ये क्या है? तो मतलब पहले से मना कर देना चाहिए था, अब मना कर रहे हो तो ये चीज़ ठीक नहीं है। ये जो पीसीबी का यही मानना है, इसीलिए वो जय शाह को जो कमेंट किया है उसका विरोध कर रहे हैं और लगातार में pakistan की जो जनसंख्या है उसके द्वारा भी अगर pakistan के जो क्रिकेट प्रेमी हैं इसका विरोध कर रहे हैं तो वो इसीलिए कर रहे हैं। अब देखो इंडिया जो बीसीसीआई है, हमने बताया था बहुत बड़ा राजस्व देता है क्रिकेट दुनिया को। क्रिकेट देने दुनिया को अगर इतना बड़ा राजस्व देता है, मतलब आप समझ लो सत्तर से लेके अस्सी प्रतिशत राजस्व कौन देता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्रिकेट बोर्ड को, तो वो इंडिया देता है। कोई भी देश अगर मात्र मैच हो रहा है तो अगर भारत के साथ हो रहा है तो उसमें सत्तर से अस्सी प्रतिशत जो रेवेन्यू होगा वो भारत की तरफ से जाएगा। इतना कहीं से मिलता ही नहीं है किसी देश को जितना हमारे यहाँ से मिल जाता है। तो जो बीसीसीआई है ये अपने आप में इम्पोर्टेंट है। इसीलिए जो ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट काउंसिल के द्वारा बोला गया था कि देखो जो क्रिकेट राजस्व है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसमें भारत को एक बड़ा हिस्सा देना चाहिए। क्यों? क्योंकि भारत ही क्रिकेट की दुनिया में सबसे ज़्यादा राजस्व देता है, हमको उसको महत्व देना चाहिए, हमको बीसीसीआई को महत्व दे, देना चाहिए। ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट काउंसिल के द्वारा भी बोला गया। अब मैच भारत जिसके साथ खेल ले उसकी गरीबी दूर हो जाती है, ऐसे समझ लो। जिम्बाब्वे के साथ खेल लिया, बांग्लादेश के साथ खेल लिया, मैच हमने खेला, हमारी टीम वहाँ गई। अब है क्या कि पीछे से जिनको ब्रॉडकास्ट करना है इंडिया में वो भी चैनल पहुँच जाएंगे। अब वो चैनल पहुँच गए, जिम्बाब्वे से कहा उन्होंने कि साहब ऐसा है आप ले लो दस करोड़, ठीक है ना, इस मैच की रिकॉर्डिंग हमको दे दो, हम क्या करेंगे इसको ब्रॉडकास्ट करेंगे। ले लिया, हम लोगों को दिखाया ऐड के थ्रू, स्पॉन्सरशिप के थ्रू, यहाँ से दस के बदले पंद्रह ले लिए, पंद्रह ले लिए, कितना, पाँच करोड़ की बचत हो गई। अब इसको तो दस करोड़ मिल गए ना, अगर इंडिया यहाँ पे ना होता तो नहीं मिलता इनको, तो नहीं मिलता। मतलब ये गरीबी दूर कर देता है। जो भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है वो क्रिकेट में प्रत्येक देश की गरीबी दूर कर देता है। तो pakistan इसी सोच में बैठा हुआ था, लेकिन जैसा ने कहा नहीं तुम्हारी नहीं चलने वाली। देख लो यहाँ पे दिखाया गया सबसे अमीर क्रिकेट काउंसिल बोर्ड है अगर कोई तो वो इंडिया है, दूसरे नंबर पे ऑस्ट्रेलिया है, तीसरे पे इंग्लैंड है, चौथे पे यही हमारा पड़ोसी गरीब देश pakistan है, पांचवें पे बांग्लादेश है, छठे पे देखोगे तो दक्षिण अफ्रीका है, सातवें पे जिम्बाब्वे आ जाता है, आठवें पर श्रीलंका है, नौ पे वेस्ट इंडीज है, तो दस पे आपका कौन सा है, न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड सबसे नीचे है, छोटा सा देश। इसके अलावा आप देखोगे कि जय शाह ने जो स्टेटमेंट दिया उसके बाद जो पीसीबी है, जो पीसीबी है pakistan क्रिकेट बोर्ड जो है, उसके द्वारा कहा गया एसीसी से, मतलब एशियन क्रिकेट काउंसिल से कहा गया कि साहब तत्काल एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाइए, तत्काल एक इमरजेंसी मीटिंग बुलाइए। मतलब पूरी तरीके से उनको लगता है कि क्यों ऐसा हो रहा है, क्यों ऐसा जैसा बोल रहे हैं, एक मीटिंग बुलाओ, पूरी तरीके से एक संवैधानिक ढंग से बात की जाएगी बैठ के, आखिर क्यों नहीं खेलना चाह रहे हो। तो अब तत्काल मीटिंग बुलाने की बात की है इन्होंने। इसके अलावा आप देखोगे पीसीबी, पीसीबी के जो बॉस हैं, इनका नाम है रमीज रजा। रमीज रजा। तो जो रमीज रजा हैं, इनके द्वारा कहा गया कि देखो, जो स्टेटमेंट दिया है जय शाह ने, वो भारत और pakistan के बीच एक एशिया कप की ही बात नहीं है, जितने भी राष्ट्र इंटरनेशनल मैच होते हैं, चाहे वो चैंपियंस ट्रॉफी के मैच हों, चाहे वो वर्ल्ड कप के मैच हों, वर्ल्ड कप चाहे फोर्थ फिफ्टींथ ओवर वाला हो या टी20 वर्ल्ड कप हो, इन सभी मैचों को प्रभावित कर सकता है। मतलब कहने का क्रिकेट की दुनिया में दो भागों में बट सकती हैं भारत pakistan को लेके। सीधे सीधे तौर पे कहा है कि हम अगर इंडिया हमारे यहाँ एशिया कप खेलने से मना कर रही है तो साहब 2023 में आपको पता है कि इंडिया में भी वर्ल्ड कप का आयोजन किया जाना है, हम उस वर्ल्ड कप से खुद को बाहर कर लेंगे, हम उसका boycott करते हैं, हमको उस वर्ल्ड कप में नहीं शामिल होना। इसके अलावा भी उन्होंने बोला है कि सिर्फ वर्ल्ड कप की ही बात नहीं है, अंतर्राष्ट्रीय लेवल के जितने भी मैच होंगे भारत pakistan के साथ नहीं खेलेगा, हम इंडिया के साथ मैच नहीं खेलेंगे। सीधी सी बात ये है, इन्होंने स्पष्ट तौर पे ये बात बोली है। तो भारत की तरफ से फिर से ये बात बोली गई कि आप नहीं आओगे तो हम पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, जाओ तुमको जहाँ खेलना है वहाँ खेलो जाके, हमको तुमसे कोई लालच नहीं है, हम ये नहीं कह रहे कि आप मेरे साथ ही खेलो आके, ठीक है। इंडिया ने स्पष्ट तौर पे कहा, देखो 2023 में वर्ल्ड कप का आयोजन कहाँ होना है, भारत में होना है। चैंपियंस ट्रॉफी कहाँ होनी है, 25 में pakistan में होनी है, ये भी प्रभावित हो रही है, ये तो प्रभावित हो ही रहा। पहले तो 2023 का एशिया कप प्रभावित है, ठीक है ना। इसके बाद 2023 में जो 50 ओवर का वर्ल्ड कप है 2023 में होना है, ये भी प्रभावित हो रहा है। इसके अलावा चैंपियंस ट्रॉफी 2025 pakistan में आयोजन होना है, प्रभावित हो रही है। 2026 का जो टी20 वर्ल्ड कप होना है भारत श्रीलंका में होगा, वो भी प्रभावित हो रहा है। इसके अलावा 2029 की जो चैंपियंस ट्रॉफी होगी भारत में होगी, pakistan इन सब का boycott करने को तैयार है कि नहीं साहब हमारे यहाँ एशिया कप खेलो, नहीं तो हम ये कुछ भी नहीं खेलेंगे और क्रिकेट को दो भागों में बांट लेंगे। मीन्स कहने का दो भाग हो जाएंगे, एक ऐसा जिस तरफ इंडिया है, दूसरी तरफ pakistan है, हम तुम्हारे साथ मैच नहीं खेलेंगे। अगर दो भागों में बट गया तो आप समझ सकते हो कि अगर दो भागों में बट गया, एक तरफ इंडिया हो गया, एक तरफ pakistan हो गया, तो पलड़ा किसका भारी रहेगा? इंडिया का रहेगा, क्योंकि pakistan के साथ कौन जाएगा खेलने, तो बताओ, कोई तो जाने को नहीं तैयार होता है। चाइना वाइना आ जाएगा, टीम ही नहीं है, क्या करोगे? अजरबैजान आ जाएगा, टीम ही नहीं है। टर्की आ जाएगा, टीम ही नहीं है। तो ऐसे देश आ सकते हैं जिनके पास टीम नहीं है। ऑस्ट्रेलिया हो गया, इंग्लैंड हो गया, साउथ अफ्रीका हो गया, न्यूजीलैंड हो गया, नहीं जाने वाले, गए तो थे अभी, घाटा करा के चले आए। सोचा था कि कुछ बेनिफिट होगा बट नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि सिक्योरिटी पे ज़्यादा खर्च करना पड़ गया।
पीसीबी घाटे में आ गया, तभी तो सोच रहा है कि एशिया कप खिलवाओ हम, अगर हम एशिया कप नहीं खेलेंगे भारत के साथ तो हमारी गरीबी नहीं मिट पाएगी। तो अब अब जो पीसीबी है वो ये कह रहा है कि देखो ऐसा है कि अगर इंडिया हमारे साथ मैच नहीं खेलने को तैयार हो रहा है तो पहली बात तो यह है, एक जो मीटिंग, इमरजेंसी मीटिंग बुलाई गई है, उस मीटिंग में यही बातें की रखी गई हैं कि देखिए आखिर क्या रीज़न है, सिक्योरिटी को लेकर रीज़न है। तो इंडिया छब्बीस ग्यारह के बाद से pakistan में मैच नहीं खेल रहा है, सीधे स्पष्ट तौर पे। अब अब क्या है, हमने लास्ट टाइम अगर pakistan में देखोगे जाके कोई मैच खेला है तो वो 2005 या 6 में खेला है, उसके बाद से खेलने गए नहीं है। तो अभी अब फिर से जो एशिया कप का है इसमें जाने के लिए थे, बट हमने इसका boycott किया, हम नहीं जाने को तैयार हो रहे हैं। तो pakistan कह रहा है देखो आओ नहीं तो हम इनमें किसी में नहीं आएंगे। अब सिर्फ बात इसकी नहीं है, हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर तुम्हारे साथ कोई भी मैच नहीं खेलेंगे, चाहे टी ट्वेंटी का आगे आने वाला तेईस तारीख को, ये तेईस ही क्यों आ रहा है बीच में, तेईस वहाँ भी तेईस यहाँ भी। अभी तेईस तारीख को, अभी दिवाली से एक दिन पहले जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप चल रहा है अभी वाला, इसका भी तेईस तारीख को इंडिया pakistan का मैच है। जो इंडिया pakistan का मैच है तो ये भी प्रभावित हो सकता है इससे लेते। तो pakistan क्रिकेट बोर्ड का यही मानना है कि नहीं खेलते हो तो हम फिर कोई भी मैच नहीं खेलेंगे तुम्हारे साथ, तो क्रिकेट की दुनिया को दो भागों में बांट लेंगे, एक तरफ तुम रहो एक तरफ हम रहें, बात खत्म हो गई। लेकिन ऐसा होना पॉसिबल लगता नहीं है कि pakistan ऐसा कर पाएगा। कुल मिला के बात यह है कि अब, अब विकल्प ये निकलता है कि अगर स्पष्ट तौर पे आपको विकल्प ही चाहिए है तो विकल्प ये निकलता है कि देखो है क्या कि अगर एशिया कप का आयोजन pakistan में ही होता है तो जो भारत pakistan के मैच हैं, भारत pakistan जाना नहीं चाह रहा है और आ, क्रिकेट को तो बरकरार रखना पड़ेगा, मैच तो खेलना पड़ेगा। तो ऐसे में विकल्प ये है कि भारत और pakistan के मैच जो हैं ना तो भारत में कराया जाएगा ना pakistan में कराए जाएं, वो किसी तीसरे देश में करा ले जाएं। यूएई में भेज दो, बांग्लादेश में भेज दो या किसी अन्य देश में भेज दो। कुल मिला के भारत pakistan के मैच जो हैं उनका आयोजन pakistan में ना कराया जाए, यही एक विकल्प नज़र आता है। इसके अलावा कोई विकल्प है नहीं। हालांकि एसीसी के द्वारा बोला गया है, जो एशियन क्रिकेट काउंसिल है उसके द्वारा बोला गया है कि इसका निष्कर्ष निकाला जाएगा, कोशिश ये की जाएगी कि ये जो एशिया कप का आयोजन है ये pakistan से हटाकर किसी अन्य देश में इसका आयोजन किया जाए। अब देखिए आगे क्या होता है। फिलहाल विकल्प जो है अभी तक का यही नज़र आ रहा है, ऐसा ही किया जाए। इसी के बेस पे जो बंटवारा है ये बट सकता है, नहीं तो ये तो होता ही रहेगा। तो ये पीसीबी अपने लाभ के चक्कर में था, सोचा हमको लाभ हो जाएगा, भारत हमारे यहाँ मैच खेलने आएगा, पैसा मिलेगा, कंपनियां आएंगी, ढेरों पैसा दे के जाएंगी, लेकिन वो सपने अधूरे रह गए। वादा तो आने का करके गया था, पहले तो वादा कर दिया, बाद में नहीं आए, तोड़ दिया, अब कह रहे हम नहीं आएंगे तुम्हारे यहाँ क्या मैच खेलने। तो ये पूरा मुद्दा है। अब देखिए आगे क्या होता है। तेईस तारीख के मैच पे कुछ असर पड़ता है। तेईस तारीख को जो कि भारत pakistan के बीच वर्ल्ड कप का जो मैच खेला जाना है, ये बाबर आजम रोहित शर्मा के बीच जो खेला जाना है, क्या इस मैच में भी कुछ प्रभाव पड़ता है?
ये देखना बाकी है। कल तक डिसाइड हो जाएगा क्या ये इस मैच पे कोई प्रभाव पड़ता है या इस मैच को भी खेलने में कोई पाबंदी लगाई जाएगी। तो अगर इस पे पाबंदी लगाई जाती है तो स्थिति काफ़ी ख़राब होने वाली है कुल मिला के क्रिकेट प्रेमियों के लिए। लेकिन कुल मिला के अभी के लिए इतना ही। लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। Thank you boss.